पिछले कई दिनों से लगातार हो रही बारिश से जिले में 200 प्रतिशत बारिश हुई है और इस बारिश से ग्रामीण क्षेत्र के नागरिकों को साथ ही शहर के अन्य इलाकों में काफी नुकसान हुआ है, जिसमें भारी मात्रा में फसलों को नुकसान पहुंचा है और कई किसानों की फसलें पानी में पूर्ण रूप से डूब गई है।
फसल पूर्ण रूप से क्षतिग्रस्त हो गई है, इसमें पूर्ण रूप से नुकसान हो गया है और भारी बारिश से फसल को भी 100 प्रतिशत नुकसान होगा। साथ ही कई रगों में पानी पूर्ण रूप से भर चुका है, जिससे फसल पर दुष्परिणाम होंगे और उत्पादन की क्षमता कम होगी। क्षेत्र के कई इलाकों में पानी संचित होने से उजाला की फसल का भी 50 प्रतिशत नुकसान होना तय है। इसमें तो सभी किसानों को मदद करना अनिवार्य है, अन्यथा किसानों को भारी नुकसान करना पड़ेगा। इस विक्रमी बारिश में कई लोगों के घर ध्वस्त हो चुके हैं तो कई लोगों की दीवारें और छाते भी पूर्ण रूप से मिट्टी में तब्दील हो गए हैं। पालतू जानवरों के गोटे भी पूर्ण रूप से ढह गए हैं और उसमें जानवरों की भी मौत हो चुकी है। साथ ही उसमें जानवरों का चारा भी संपूर्ण रूप से नष्ट हो चुका है। मार्ग पर बड़े बड़े गड्ढे निर्माण हो चुके हैं, जिसके कारण दुर्घटना होने की संभावना है और रास्तों की अव्यवस्था बहुत ही खराब हो चुकी है। अनेक जगहों पर बाढ़ पर स्थित निर्माण होने से अनेक लोग बाढ़ में भर कर चले जाने से उनकी मृत्यु हो गई है और इस विक्रमी बारिश की वजह से काफी नुकसान पहुंचा है। विधायक विनोद अग्रवाल ने दो दिवसीय पूर्वग्रस्त भाग का दौरा कर खुद स्वयं खड़े रहकर नुकसान का जायजा लिया और एसडीएम तहसीलदार प्रदेश जिला कृषि अधिकारी को निर्देश दिया कि उनके तत्काल पंचनामा कर शासन को प्रस्ताव सादर करें और बाढ़ग्रस्त को 100 प्रतिशत मदद दें, ऐसे निर्देश दिए। गोंदिया से BCN news के लिए अभिषेक भटनागर की रिपोर्ट।